ऺेलो दोस्तों कैसे हैं आप सब करें अबाइवा को कैसे केए करें के सुआ हो सकती है इन जा सब आसफामने कि देखिए भाइव का फूरा में डिखा देता हूँ कि ये हइब्रिड वेंग मैं इसकी अगर आप लिव देखेंगे तो यह देखिए रेड के साथ वाइट है कुछ-कुछ में तो जैसे रेड और आपका वाइट मिक्स है तो इसमें छोटे-छोटे आप देख सकते हैं फूल भी निकले हुए बहुत ही खूबसूरत लगता है यह कैसा भी सीजन हो कि निकलता है हम लोग का और देख लगमगाया हुआ है फूलों से यह पूरा देख सकते हैं पूरा नीचे से उपर तक फूली फूल इसमें लगे हैं पूरा बेगम विल्या कितना खूबसूरत लगा है इसकी पत्तियां भी अगर आप देखिए तो थोड़ी सी ग्रीन और येलो अगर आप इसमें फूल नही हो जाता है इसमें खुब धेर सारे फूल आते हैं और बहुती लाइट बेटेट फूल होते हैं इस पेवड की अगर आप नीचे डंगाल देखें यह देखिए कितनी सॉलिड डंगाल हो चुकी है इसको मैंने एक लोहे के डंडे से इसको इसको स्थिल खड़ा कर रखा है पूरा देखें कितना खुबसूरत ने लाग हो वह यहीं है यह पेवड हम लोग के भग के बहुती लाइटी एटकम में आता हे इसमें पीला आता है हम लोग का लाइट पिंग भ cowboy डार पिंग आता इस पेवड की कीमत अगर आप बिल्कुल सेम यही पेवड लेने जाएं 200 रुपय से खम आपको यह पेवड नहीं मिलेगा यह पेवड मैं लाया था जब यह बहुत छोटा सा था और मैंने इसकी केर करकर के इसको इतना किया अगर मैं इसकी केर की बात करूं तो इसमें पानी आपको रेगुलर इंटर्वल्स में डालना पड़ता है एक दिन में एक बार अगर जाड़ो का समय है तो दो दिन में एक बार चल जाएगा इसकी लगातार आप गुडाई करते रहिए मिट्टी इसकी ठीक ठाक हर 15 दिन में मानके चलिए एक बार इसकी गुडाई बहुत ज शांदार लगती है इसकी मैंने दो प्रजाती और लगा रखी है लेकिन उसमें अभी पूल नहीं आये क्योंकि प्योड़ बहुत चोटा है जब यह प्योड़ थोड़ा सा वह दोनों प्योड़ जब बड़े हो जाएंगे तब मैं आपको अभी आप यह सब देख सकते हैं क कोई भी और प्रश्णों तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करें मैं उन प्रश्णों का जरूर से जरूर रिप्लाइ करने की कोशिश करूंगा थैंक यू वेरी मच आप सभी ने यह वीडियो देखा उसके लिए आप सभी का बहुत-बहुत अभार प्लीस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जिरूर करें दन्यवाद